हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल Anu Tech Education में। आज की क्लास में हम लोग Daily use english सेंटेंसों की प्रैक्टिस करेंगे। तो गाइस, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आगे आने वाले हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा। ओके।
हाथ ऊपर करो। जब हम किसी से कहते हैं कि हाथ ऊपर करो तो हम इंग्लिश में कहेंगे हैंड्स अप। हम अक्सर अपने बच्चों को भी कहते हैं कि अपने हाथ ऊपर करो, तो हम इंग्लिश में कहेंगे हैंड्स अप। हाथ ऊपर करो, हैंड्स अप। क्या तुम जानते हो? जब हम किसी से पूछ रहे हैं कि क्या तुम जानते हो, तो हम इंग्लिश में पूछेंगे डू you know. क्या तुम जानते हो? Do you know. क्या तुम जानते हो? Do you know. Okay, इस प्रकार हम इंग्लिश में बात करेंगे। हम घर जा रहे हैं। जब हम किसी को बता रहे हैं कि हम घर जा रहे हैं तो हम इंग्लिश में बताएंगे we are going to home. हम घर जा रहे हैं। We are going to home. हम घर जा रहे हैं। नेक्स्ट सेंटेंस है हम कहाँ जा रहे हैं। जब हम कहीं जा रहे हैं और किसी से पूछते हैं कि हम कहाँ जा रहे हैं तो हम इंग्लिश में पूछेंगे वेयर आर वी गोइंग. हम कहाँ जा रहे हैं। वेयर आर वी गोइंग. हम कहाँ जा रहे हैं। Where are we going. Next is
थोड़ी शर्म कर लो। जब हम किसी से यह कहते हैं कि थोड़ी शर्म कर लो तो हम इंग्लिश में कहेंगे हैव सम सैम। थोड़ी शर्म कर लो। हैव सम सैम, थोड़ी शर्म कर लो। नेक्स्ट सेंटेंस है मुझे देखना है। जब आप किसी से कह रहे हैं कि मुझे देखना है तो आप इंग्लिश में इस प्रकार कहिए आई हैव टू सी। मुझे देखना है। आई हैव टू सी. मुझे देखना है। इस प्रकार आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में ट्रांसलेट करके डेली बोल सकते हैं। मुझे बोलना है। आई हैव टू स्पीक. जब हम किसी से बोलते हैं कि मुझे बोलना है तो इंग्लिश में कहेंगे आई हैव टू स्पीक. मुझे बोलना है। आई हैव टू स्पीक. मुझे बोलना है। मैं उसकी मदद करूँगा। जब हम किसी से कहते हैं कि मैं उसकी मदद करूँगा तो हम इंग्लिश में कहेंगे आई विल हेल्प हिम. मैं उसकी मदद करूँगा। आई विल हेल्प हिम. मैं उसकी मदद करूँगा। नेक्स्ट सेंटेंस है मुझे जाना है। जब हमें कहीं जाना होता है तो हम अक्सर इस सेंटेंस को दिन में कई बार बोलते हैं कि मुझे जाना है, तो हम इंग्लिश में कहेंगे आई हैव टू गो. मुझे जाना है। आई हैव टू गो. मुझे जाना है। I have to go. Okay, next is
तुम गुस्सा क्यों हो? अक्सर हम किसी से पूछते हैं कि तुम गुस्सा क्यों हो, तो हम इंग्लिश में पूछेंगे वाई आर यू एंग्री. तुम गुस्सा क्यों हो? वाई आर यू एंग्री. तुम गुस्सा क्यों हो? नेक्स्ट सेंटेंस है
मैं गुस्सा हूँ। जब हम किसी से गुस्सा होते हैं और हम उनसे बताना चाहते हैं कि मैं गुस्सा हूँ, तो इंग्लिश में कहेंगे I am angry. मैं गुस्सा हूँ। I am angry. मैं गुस्सा हूँ। I am angry.
मैं सहमत हूँ। जब हम किसी चीज़ से सहमत होते हैं तो हम कहते हैं अक्सर कि मैं सहमत हूँ, तो हम इंग्लिश में कहेंगे I am agree. मैं सहमत हूँ। I am agree. मैं सहमत हूँ। ओके, नेक्स्ट सेंटेंस है मजाक मत बनाओ। जब कोई किसी चीज़ का मजाक बनाता है तो हम अक्सर कहते हैं कि मजाक मत बनाओ, तो हम इंग्लिश में कहेंगे डोंट मेक फन. मजाक मत बनाओ। डोंट मेक फन. मजाक मत बनाओ। Don't make fun. Okay.
जल्दी ठीक हो जाओ। जब हम किसी से भी कहते हैं कि आप जल्दी ठीक हो जाओ, तो इंग्लिश में कहेंगे गेट वेल सून। जल्दी ठीक हो जाओ। गेट वेल सून। जल्दी ठीक हो जाओ। इस प्रकार हम उसे इंग्लिश और हिंदी दोनों में ट्रांसलेट करेंगे। ओके। विश्वास करो। विश्वास करो को हम इंग्लिश में कहेंगे बिलीव। जब कोई हमारा विश्वास नहीं करता तो हम उसे बार बार कहते हैं अरे विश्वास करो, विश्वास करो, तो हम इंग्लिश में कहेंगे बिलीव। विश्वास करो, बिलीव, विश्वास करो। नेक्स्ट सेंटेंस है कल्पना करो। जब हम किसी से कहते हैं कि कल्पना करो या ऐसा सोचो कि काश मैं राजा होता, तो हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? इमेजिन। कल्पना करो, इसे हम इंग्लिश में कहेंगे इमेजिन। इमेजिन करना मतलब होता है कल्पना करना। नेक्स्ट सेंटेंस है
कोई खास बात नहीं। जब हम कहते हैं कि कोई खास बात नहीं है तो हम इंग्लिश में कहेंगे नथिंग स्पेशल। कोई खास बात नहीं, नथिंग स्पेशल। कोई खास बात नहीं, नथिंग स्पेशल। कोई खास बात नहीं। नेक्स्ट सेंटेंस है।
तो गाइस आई होप आज की क्लास आपको पसंद आई हो। यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि प्रतिदिन के हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलती रहे। Thanks for watching this video. मिलते हैं हम अब अगली क्लास में।